बच्चों आज के इस संस्कृत के वीडियो में सभी का स्वागत है आज हम लोग कक्षाच्छे की संस्कृत की पुस्तक रूचिरा प्रत्वों भागा का द्वादेशाह पाथा दश्माह त्वमसी ये पढ़ेंगे इस पार्ट में हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरह से दस बच्चे नदी पार करके जाते हैं और जब उस पार उतरते हैं पहुंचते हैं तो उनका जो नायक था वो एक दूसरे बच्चे को बोलता है लड़की को कि तुम गीनों की सारे नदी पार कर लिए और जब वो गीनता है तो नौ ही रहते हैं और वो दुखी होकर बैठ जात तब ही वहां से एक राहगीर गुजरते हैं और वो कहते हैं कि तुम लोग क्यों उदास हो और जब वो बोलता है कि फिर से गिनू तो वो अपने आपको नहीं गिनता है जिससे कि नौ ही लड़के दिखाई देते हैं और दस्मा जो है उनको नहीं मिलता है लेकिन जब वो पथ अधिक बताता है कि दस्में तुम हो तब वो बच्चे खुश हो कर घर चले जाते हैं तो दस्मात्वा मसी यह पार्थ हम लोग बढ़ चुके हैं और इस पार्थ का हम लोग आज प्रश्णोत्तर करेंगे और प्रश्णोत्तर में जो सबसे पहले दिया हुआ है अभ्यासः अभ्यासः कि अंतरगा दिये गए प्रश्ण को हम लोग करेंगे तो इसमें जो दिया है उचारण कुरूत पहला जो प्रश्ण है वह है उचारण कुरूत उचारण करो और इसमें जो है पुलिंग इस्त्रिलिंग और नपुनसरिंग इन तीनों ही लिंगों में शब्द द अलग-अलग है एकह, एका, एकम, ये एक की संख्या जो है एक का अंक जो है वो पुल लिंग में एकह कहा जाता है, इस्तरी लिंग में एका कहा जाता है और नपुनसक लिंग में एकम कहा जाता है द्वाव, द्वे और द्वे ये जो है दो की संख्या दोनों तीनों लिंगों में अलग-अलग होती है एक से चार तक की संख्या जो है तीनों लिंगों में अलग-अलग होती है और यहां पर उन चारों संख्या के बारे में तीनों लिंगों के बारे में बताया गया है तीनों लिंगों में एक से चार तक की संख्या क्या क्या बनती है ये बताया गया है त्रया को त्रया कहते हैं पुलिंग में तीस्त्रह कहते हैं इस्त्री लिंग में और त्रिनी कहते हैं नपुन्सक्लिंग में चत्वारह, चतस्त्रह और चत्वारी ये चार की संख्या को कहते हैं उसके बाद जितनी संख्या होती है वो तीनों ही लिंगो में एक समान प्रियोग की जाती है अलग-अलग नहीं होती जैसे पंच, तीनों ही लिंगो में शट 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 सब्ट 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 अस्ट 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 नव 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 दश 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 तो इस तरह से यहाँ पर एक से चार की संख्या तीनों लिंगों में अलग-अलग प्रियोग की गई है और उसके बाद की सभी संख्या जो है वो एक समान प्रियोग की जाती है अब यहां पर जो दूसरा प्रेशन है वो है प्रेशना नाम उत्तराणी लिखत प्रेशनों का उत्तर लिखो तो यहां पर जो पहरा प्रेशन है वो है कती बालकाह इसनानाय अगच्छन कती बालकाह कितने बालक नहाने के लिए गए तो इसका उत्तर हम लोगों को लिखना है तो प्रश्न दो में उत्तर दो लिखकर हम लोग यहाँ पे उत्तर लिखेंगे और उत्तर है इसका कि दश बालकाह दश बालकाह इस्तानाई इस्तानाई मतलब नहाने के लिए अगच्छन दश बालकाह इसनानाई अगच्छन दश बालकाह इसनानाई अगच्छन दस की संग्या यह बहु अचन है इसे लिए अगच्छन का प्योग किया गया है अब हम लोग यहां पर देखेंगे दूसरा प्रेशन और दूसरे प्रेशन में यहां पूछा गया है कि ते असनानाई कुत्र अगच्छन ते मतलब वे, पुलिंग है इसलिए वे सब के लिए ते का प्रियोग करेंगे ते इसनानाई कुत्र अगच्छन, वे इसनानाई मतलब नहाने के लिए कुत्र मतलब कहां अगच्छन मतलब गए, वे नहाने के लिए कहां गए तो ते इसनानाई नदीम अगच्छन ते हिस्णानाय नदीन अगच्छन और तीसरा प्रश्ण है ते कम निश्चयम अकुर्वन वे क्या निश्चय किये उन्होंने किस बात को माना तो ते निश्चयम अकुर्वन उन्होंने ये निश्चय कर लिया ये मान लिया कि यत का मतलब है कि दश्माह नद्याम मगना दस्वान नदी में दूप क्या है? ते निश्ययम अकुर्वन ते निश्ययम अकुर्वन ते निश्ययम अकुर्वन यत दस्माह नदी में दूप गया है और अब यहाँ पे घह है चौथा प्रश्न यहाँ पे हम लोग करेंगे मार्गे कह आगच्छत रास्ते में कौन आया? तो मार्गे यहाँ सब्तमी भी भक्ती का प्रयोग है मार्गे में मार्गे पथी कह आगच्छत एक वच्छन ने इसले आगच्छत लिखा गया है मार्गे पथी कह आगच्छत और अब यहाँ पर हम लोग करेंगे आंगा वाला कौश्छन पथी कह केम आवदात राहगेर क्या बोला? पथी कह आवदात पथी कह आवदात दस्मह तौम असी यह राहगेरों को बताता है कि दस्मह तौम हो और वो सब जो है यह मान के बैठे रहते हैं पहले से कि दस्मह नदी में डूब गया है और अब जो यहाँ पर हम लोग करने जा रहे हैं तीसरा प्रशन और तीसरे प्रशन में यहाँ पर लिखा है कि शुद्ध कथनानाम समक्षम आम, सही कथन के समक्षम मतलब सामने, सही इती अशुद्ध कथनानाम समक्षम गलत, इती इसका निशान कुरूत मतलब करो, यानि कि सही और गलत का निशान लगाओ, तो यहाँ पे दस बालकाह स्नानाय अगच्छन, दस बालक नहाने के लिए गए, तो यह सही है, तो इसके आगे हम सही का निशान लगाएंगे, तो उत्तर तीन है यहाँ पर, तो उत्तर तीन में हम लोग सही का निशान लगाएंगे, अब दूसरा ख़ देखते है इसमें लिखा है कि सर्वे वाटिकायाम अब्रहमन सभी बगीचे में घुम रहे थे तो ये गलत है वो सभी नदी में अस्नान करने के लिए गये थे तो सर्वे यहां पे ये गलत है और अब है तीसरा वाक्य वे वास्तों में नौ ही बालक थे तो ये गलत है वे दस बालक थे इसलिए यहां गलत का निशान लगाएंगे और अब है यहां पे ख़ बालका है स्वम न अगर्यत बालक ने स्वम को नहीं गिना तो ये सही है उसमें खुद को नहीं किना था इसलिए यहां सही का निशान लगाएंगे और अब यहां पर हम लोग अंगा करेंगे और अंगा में जो है प्रश्ण है एक कहा बाल का है नद्याम मगना एक बालक नदी में डूब गया तो यह गलत है कोई डूबा नहीं था तो यहां पर गलत का निशान लगाएंगे और अब चवाला वाक्य देखेंगे चवाले वाक्य में यहां पर लिखा है कि ते सुखिताह तुश्रीम अतिस्थन वे सुखि होकर चुक्चाब बैठ गया तो यह गलत है वे दुखि होकर चुक्चाब बैठ गया थे यहां पर गलत का निशान लगाएंगे और अब च्वाली लाइन है यह च्वाली पंक्ति में देखते हैं कोई भी राहगीर नहीं आया था, तो ये बिल्कुल गलत है, राहगीर आया था, उसी नहीं इन लोग को बताया, कि दस्में तुम हो, तो जव की लाइन में, यहाँ पर नायक अवदत दश्मह त्वम असी इती, नायक ने बताया, नायक ने कहा, कि दस्में तुम हो, तो ये गलत है, नायक ने नहीं कहा था, राहगीर ने कहा था, पतिकह, राहगीर ने कहा था, तो ये गलत है, और अब हम लोग जव वाला करेंगे, अंतिम है ये वाक्य, और इसमें लिखा है कि ते सर्वे प्रहरिस्टाह भुत्वा ग्रिहम अगच्छन ते सर्वे वे सभी प्रहरिस्टाह भुत्वा प्रसन्य होकर ग्रिहम अगच्छन घर चले गए तो ये बिल्कुर सही है वे खुश होकर घर चले जाते हैं जब उनको अपना जिसको वो समझ लिये थे कि नदी में डूबा है तो ये समस्या उनकी दूर हो जाती है और वे सारे जितने गये थे नदी पार करके वे सब खुश हो जाते हैं और वे सभी सही सलामत रहते हैं अब हैं यहां पे चौथा प्रश्ण मन्जुषातहँ शब्दान चेत्वा रेगतस्थान आनी पूर्यत मन्जुषा से रेगतस्थान चुनकर खाली जगव भरे तो यहां पर मन्जुषा में जह दिया है गड़ेत्वा गडित्वा कार्थ होता है गिनकर शुरूत्वा शुरूत्वा कार्थ होता है सुनकर द्रिष्ट्वा द्रिष्ट्वा कार्थ होता है देखकर कृत्वा कृत्वा कार्थ होता है करके ग्रिहित्वा ग्रिहित्वा कार्थ है ग्रहन करना पकड़ना लेकर ग्रहित्वा करते हैं लेकर और तेर्थवा तेर्थवा मतलब यहाँ पर तैर कर तो इन्हीं का यहाँ पर प्रियोग करना है और इसमें हम लोग देखते हैं कि ते बालकाह जो पहला दिया हुआ है उसमें दिया है ते बालकाह नद्याह उतिर्ना नदी पार कर लिए ते बालकाह वे बालक नद्याह उतिरना नदी पार कर लिए तो कैसे नदी पार करेंगे तैर कर तो यहाँ पर तेर्थवा शब्दाया है तैर कर अर्थ में तो हम लोग यहाँ पर इस प्रश्न के उत्तर में तेर्थवा भरेंगे कमे यहां पर हम लोग प्रशन करेंगे, चोथा प्रशन, प्रशन चार, और चार के कमे, ते बाल काह, तेर्टवा, यहां पर, पूरा वाप की लिखेंगे हम लोग, ते बाल काह, ऐसे प्रशनों को करने का सबसे सही तरीका यही है, कि वार्ग के लिपकर उसको पूरा किया जाए क्योंकि प्रश्न दिया रहता है कि सही शर्दों से खाली जगह भरे ते बालकाह तेर्टवा नद्याह उतेर्णा और ख है पतिकाह बालकान दोखितान अपरिक्षत पतिकाह बालकान दोखितान अब यहां पर आजाएगा द्रेश्टवा देखकर अपरिक्षत दुखित देखकर पूछता है और अब है यहां पर कर पुस्तकानी पुस्तकानी विद्यालियम गच विद्याले जाओ तो पुस्तक लेकर तो लेकर के लिए हम लोगे हाँ पर ग्रिहत्वा शब्द का प्रियोक करेंगे ग्रिहत्वा पध है पुस्तकानी ग्रिहत्वा विद्यालियम गच घह पथिकर्स्य वचनम सर्वी प्रमूधिता है यहाँ पे वचनम शुनकर वचन को सुना जाता है खाली जगा में भरेंगे सर्वी यानि सभी प्रमूधिताह ग्रिहम अगच्छन और अंगा है यहाँ पर पथिका है बालकान अकथियत गड़ी इत्वा गीन कर अकथियत दश्माह त्वम असी दश्माह त्वम असी और चा है यहाँ पर मोहनाह कार्यम मोहन का कार्य मोहन कार्यम यानि काम करके कृत्वा करके यहाँ कृत्वा करता करके ग्रिहम गच्छती मोहन काम करके घर गच्छती मतलब जाता है तो इस तरह से यहां पर हम लोगों ने इन प्रश्णों को किया और अब हम लोग यहां पर करेंगे पाच्वा प्रश्न और पाच्वा प्रश्न में पहले चित्र में चित्र एक यहाँ पर चित्र एक में भरना है अस्ट खाली जगा में अस्ट भरेंगे और चित्र दो में हम लोग भरेंगे त्रया है त्रया भरेंगे चित्र तीन में हम लोग भरेंगे एकम और चित्र चार में भरेंगे द्वाओ और इसी तरह से हम लोग इसको उपर करेंगे इसको यहाँ पर लिखेंगे इसके आगे का चित्र पांच द्वे हो जाएगा चित्र छे शट चित्र साथ पांच और चित्र आठ दस तो यह हो गया चित्रों के नीचे जो संख्या लिखनी है एक से चार की संख्या अलग-अलग होगी और उसके बाद की सारी संख्या एक समान होगी तो आज हम लोगों ने इस पार्ट के सभी प्रश्नों को किया और ये अंतिम प्रश्न था, ये पाच्वा ये पाच्वा प्रश्न, अंतिम प्रश्न था तो सभी लोग इसे अपने संस्कृत की कौपी में पूरा कर लेंगे और इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समात्त करते है और अगली वीडियो में हम लोग अगला पार्ट पढ़ेंगे धन्यवाद